Welcome students, मैं डॉक्टर स्मिता शर्मा और मैं आपको बीएससी पार्ट सेकंड का पेपर सेकंड पढ़ा रही हूँ। और इसमें हम जो अभी इन लेक्चर में पढ़ रहे हैं वो चैप्टर है वास्तविक गैसें, Real gases. तो Real gases में हमने इससे पहले वाले लेक्चर में हमने पढ़ा था कि जूल और थॉमसन ने एक प्रयोग किया था जिसका ना, जिसको हम Joule Thomson porous plug experiment कहते हैं, सरंध्र डाट का प्रयोग कहते हैं। और ये प्रयोग इसलिए किया गया था जिससे ये पता चल सके कि अणुओं के मध्य वास्त, गैस के अणुओं के मध्य वास्तव में अंतर आणविक आकर्षण बल मौजूद रहता है। तो हमने इस एक्सपेरिमेंट को विस्तार पूर्वक पढ़ लिया था और इसके हमने निष्कर्ष, परिणाम और निष्कर्ष का अध्ययन भी पिछले लेक्चर में कर लिया था। आज हम इसके अंदर इस प्रयोग में एक इम्पॉर्टेंट थर्मोडायनेमिक पैरामीटर निकल के आता है, एक इम्पॉर्टेंट ऊष्मागतिक प्राचल निकल के आता है, उसके बारे में पढ़ेंगे। ये प्राचल कहलाता है एंथैल्पी। अब एंथैल्पी के लिए को समझने के लिए हम पहले वापस से उस प्रयोग को मैथमेटिकल वे में समझेंगे। तो हमने क्या करा था, वो जो प्रयोग है उसके अंदर हमने दो नली के दोनों ओर बीच में एक पोरस प्लग लगा रखा था और नली के एक ओर उच्च दाब बना रखा था, कांस्टेंट हाई प्रेशर बना रखा था और दूसरी तरफ हमने कांस्टेंट लो प्रेशर रीजन बना रखा था। यानी नियत उच्च दाब और नियत निम्न दाब के दो क्षेत्र थे और बीच में हमारा पोरस प्लग लगा हुआ था। तो हमने उस, उसको हमने ब्रीफली यहाँ पर दिखाया है। जी जहाँ पर, यहाँ पर चित्र में दिखाए अनुसार जी जो है वो एक पोरस प्लग है और जो ए जो है वो पिस्टन है जहाँ पर उच्च, उच्च दाब वाला क्षेत्र है और बी जहाँ पर पिस्टन है वहाँ पर निम्न क्षेत्र वाला दाब है। तो गैस जो है प्रारंभ में ए पिस्टन वाले क्षेत्र में रहती है, ए और जी के मध्य रहती है और बाद में वो रिस के धीरे धीरे जी बी क्षेत्र में पहुँचती है। तो चित्र के अनुसार जी एक सरंध्र डाट है, इसके दोनों ओर पिस्टन ए व बी है और पूरा निकाय ऊष्मारोधी है। अब हम मान लेते हैं प्रारंभ में डाट के बाईं ओर गैस जो है उसका जो प्रेशर है वो P1 है, वॉल्यूम V1 है और टेम्परेचर T1 है। अब पिस्टन जो है वो जैसे जैसे गैस रिस के जाती है पिस्टन जो है वो धीरे धीरे सरकता जाता है, ठीक है। तो इन अब पिस्टन ए तथा बी को इस प्रकार चलाता है कि दोनों ओर दाब नियत रहे, मतलब पिस्टन का जो मूवमेंट है वो ऐसा है जिससे कि प्रेशर हमारा कांस्टेंट रहे, वो खुद एडिशनल कोई प्रेशर नहीं लगा रहा। एक चीज़ और हमने मान ली इसके अंदर जो P1 pressure है वो बड़ा है और जब गैस रिस के बी क्षेत्र वाले रीजन में चली जाती है तो उसका प्रेशर, वॉल्यूम और टेम्परेचर, दाब, आयतन और ताप P2, V2 और T2 हो जाता है। और हमने क्या चीज़ मान रखी है कि ये जो नली हमने ली है, इस नली की जो त्रिज्या है वो स्मॉल are है और पिस्टन ए और बी जो है प्रारंभ में और प्रारंभ में ए पिस्टन जो है वो एक्स वन दूरी पर है और गैस जब बी क्षेत्र में पहुँच जाती है तो पिस्टन जो है वो एक्स टू दूरी पर पहुँच जा, खिसक जाता है। ठीक है, तो अब हम इसके अंदर सबसे पहले किया गया कार्य निकालते हैं। तो बाईं ओर गैस द्वारा किया गया कार्य। अब कार्य हमारे को मालूम है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट होता है, बल इंटू विस्थापन होता है। तो बल बल क्या होगा? बल को हम परिभाषित कर सकते हैं दाब इंटू क्षेत्रफल। तो दाब तो हो गया P1, बाईं ओर दाब P1 है और क्षेत्रफल क्या होगा, क्योंकि नली हम सिलेंड्रिकल मान रही है, बेलनाकार मान लिए, तो इसका जो क्षेत्रफल होगा वो होगा पाई आर स्क्वायर, है ना, और विस्थापन कितना होगा, एक्स वन विस्थापन होगा। तो इस प्रकार किया गया कार्य हो गया P one pi R square into X one. इसी प्रकार दाईं ओर किया गया कार्य हो जाएगा P two pi R square X two. तो नेट गैस द्वारा किया गया कार्य जो है वो इन दोनों का अंतर हो जाएगा। तो दोनों का अंतर निकाल लेते हैं, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, P two pi R square X two minus P one pi R square X one. लेकिन हमारे को मालूम है pi R square X one V one के बराबर होता है, है ना, एरिया इंटू डिस्प्लेसमेंट है वो आयतन के बराबर होगा, है ना, वॉल्यूम के बराबर होगा। तो हम इनको we one और we to लिख लेते हैं। तो परिणामी जो कार्य है, रिजल्टेंट वर्क है, वो हमारा क्या हो गया, P two V two minus P one V one. अब चूँकि निकाय ऊष्मारोधी है तो गैस द्वारा किया गया कार्य आंतरिक ऊर्जा को खर्च करके प्राप्त होगा। हमें मालूम है अगर हमने आइसोलेटेड सिस्टम लिया है, एक विलगित निकाय लिया है, तो वो बाहर से तो ऊष्मा का आदान प्रदान हो नहीं सकता। ऐसी स्थिति में कोई भी किया गया कार्य उसके आंतरिक ऊर्जा में कमी उत्पन्न करता है। तो अगर हम ये मान लें कि उसकी प्रारंभिक आंतरिक ऊर्जा U1 है, इंटरनल एनर्जी U1 है, और बाद की जो आंतरिक ऊर्जा है वो U2 है, तो इंटरनल एनर्जी में जो कमी आएगी वो हो जाएगी हमारी U1 one minus U two, और ये हमारी किया गया कार्य के बराबर होगी, यानी डी डब्ल्यू बराबर U one minus U two हो जाएगा।
अब डी डब्ल्यू का मान रख देते हैं तो P two V two minus P one V one बराबर U one minus U two. अब वन वाली टर्म्स एक तरफ ले जाते हैं, you to वाली टर्म्स एक तरफ ले जाते हैं, तो हमारे पास क्या आ गया, U one plus P one V one बराबर U two plus P two V two. हम इसको अगर, क्योंकि एक तरफ केवल वन वाली राशियाँ हैं, दूसरी तरफ टू वाली राशियाँ हैं, इसलिए हम इसको लिख मान सकते हैं कि U plus P V is equals to some constant, और ये कांस्टेंट का नाम हम देते हैं कैपिटल एच, यानी H one is equals to H two. अब ये जो एच है ये एक नया ऊष्मा फलन है और इसका नाम है एंथैल्पी। तो यह एक संपूर्ण ऊष्मा फलन है जो जूल थॉम्सन प्रभाव में नियत रहता है और इसे एंथैल्पी कहते हैं। अब एंथैल्पी एक्चुअल में क्या हो गया, एंथैल्पी जूल थॉम्सन एक्सपेरिमेंट में कांस्टेंट रहने वाला ऊष्मा फलन है। तो अब इसकी फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या है? फिजिकल सिग्निफिकेंस एक तो ये है कि कोई भी एक्सपेरिमेंट, जैसे हम कहते हैं आइसोथर्मल प्रोसेस, आइसोथर्मल प्रोसेस में टेम्परेचर रिमेन्स कांस्टेंट, हम ये बोलते हैं ना, ऐसे ही अगर आप आइसोबारिक प्रोसेस ले लें, समदाबिक प्रक्रम ले लें, तो समदाबिक प्रक्रम में जो क्वांटिटी, जो राशि नियत रहती है वो राशि हमारी एंथैल्पी कहलाती है। हम इसको इस प्रकार से समझ सकते हैं। जैसे आपके समतापी प्रक्रम में टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है, समदाबी प्रक्रम में एंथैल्पी कांस्टेंट रहती है। अब एंथैल्पी वास्तव में है क्या, इसकी फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या है? Enthalpy is the total heat content of the body, किसी भी वस्तु के अंदर कुल ऊष्मा की मात्रा। अब ऊष्मा की मात्रा, ऊष्मा की मात्रा तो हम पहले ही क्यों लिखते हैं, नहीं, यहाँ पर एंथैल्पी का मतलब ये है that heat content which can be converted into useful work, यानी ये उ, अ, किसी भी बॉडी के अंदर ऊष्मा की उस मात्रा को बताता है जिसको कि, अ, यूज़फुल कार्य में बदला जा सकता है। तो ये इसका एंथैल्पी का फिजिकल सिग्निफिकेंस है। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान देने की है, जो इंटरनल एनर्जी है वो वास्तव में, हालाँकि हम ये मानते आए हैं कि गैसों के अंदर जो अणु हैं उनके पास सारी ऊर्जा काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में होती है, लेकिन कुछ मात्रा में पोटेंशियल एनर्जी वास्तव में उपस्थित रहती है। इसलिए जो आपकी आंतरिक ऊर्जा है या इंटरनल एनर्जी है, इसके दो भाग अवश्य होते हैं, एक काइनेटिक एनर्जी और दूसरा पोटेंशियल एनर्जी।
तो यदि गैस की आंतरिक ऊर्जा देखें तो इसके दो भाग होते हैं। भाग, एक भाग तो अणुओं की गतिज ऊर्जा पर निर्भर करता है, जो गतिज ऊर्जा टेम्परेचर पर निर्भर करती है, और दूसरा भाग जो है वो किस पर निर्भर करता है, अणुओं के मध्य होने वाले आकर्षण बल के ऊपर निर्भर करता है, और इसे रो से दिखाया जाता है। तो यानी आंतरिक ऊर्जा दो भागों से मिलकर बनी होती है, एक तो काइनेटिक एनर्जी बेसिकली जो टेम्परेचर डिपेंडेंट होता है, और रो वन जो कि बेसिकली हमारा इससे आकर्षण से जुड़ा हुआ रहता है। ठीक है, अब इसके अंदर हम ये जो अभी हमने डेरिवेशन किया है इसके अंदर हम इसके स्पेशल केसेस को डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला स्पेशल केस हो सकता है यदि P to we to का मान पी वन we one से बड़ा हो। ऐसी स्थिति में हमारे को इस इक्वेशन से, जो इक्वेशन दिखाई दे रही है ऊपर, उसमें उसके आधार पर हम कह सकते हैं कि U T, U two will be less than U one. इस स्थिति में डार्ट से निकलने पर गैसें ठंडी होगी। क्यों? क्योंकि वो आंतरिक ऊर्जा में कमी आ रही है। आंतरिक ऊर्जा में कमी आ रही है तो टेम्परेचर कम होगा। अच्छा, दूसरा केस है यदि पी वन we one अगर पी टू we to से बड़ा हो तो, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, U one will be less than U two. ऐसी स्थिति में क्या होगा, आंतरिक ऊर्जा में वृद्धि हो रही है, यानी गैस जो है डार्ट से निकलने के बाद ताप प्रभाव होगा। और यदि पी वन we one का मान पी टू we to के बराबर है तो ऐसी स्थिति में डार्ट से गुजरने के बाद गैस ना तो ठंडी होगी और ना ही गर्म होगी, कोई चेंज हमें दिखाई नहीं देगा। अब इसके अंदर हम एक व्यंजक और निकालेंगे, इसी प्रयोग से जुड़ा हुआ है, जिसको हम कहते हैं शीतलन के लिए व्यंजक। यानी कोई भी गैस जो है डार्ट से गुजरने के बाद हम ये कह रहे हैं वो ठंडी हो जाएगी, लेकिन ताप में परिवर्तन कितना उत्पन्न होगा, उसका फॉर्मूला क्या है और वो किस पर निर्भर करेगा, वो हम इसमें ज्ञात करेंगे। तो हम क्या कर रहे हैं, वापस से उसी प्रयोग का एक भाग ले लिया हमने, डायग्राम में दिखाई दे रहा है, बीच में एक डार्ट है, इस तरफ ए पिस्टन है, दूसरी तरफ बी पिस्टन है, दोनों ओर जो गैस है वो P one V one T one और P two V two T two parameters की है। तो हम इसको सबसे पहले बाईं ओर किया गया कार्य निकालते हैं। तो हमारा मालूम है बाईं ओर से जब दाईं ओर जाएगी गैस तो किया गया कार्य अभी हमने ऊपर निकाला था P two V two minus P one V one होगा। अच्छा, हम जानते हैं वास्तविक गैसें जो हैं उनमें अंतराण्विक बल लगता है और अंतराण्विक बल के कारण जो दाब उत्पन्न होता है वो किस, वो दाब होता है ए अपॉन we square के बराबर। तो V1 से जब वो V2 के रूप तक प्रसारित होती है गैस, तो तब किया गया अंतराण्विक बल के विरुद्ध किया गया कार्य हमारा W2 से डिनोट किया जा सकता है और वो क्या हो जाएगा A upon V square into D V. P D V होता है हमारा किया गया कार्य, तो P का मान हमने ए अपॉन we square रख दिया और इसको इंटीग्रेट करा हमने we one से we to पर। तो इंटीग्रेशन के बाद हमारे को W2 प्राप्त होता है A V one minus A V two. तो कुल गैस द्वारा किया गया कार्य क्या हो जाएगा, W बराबर W one plus W two, जो कि नीच निम्न समीकरण में हमें दिखाई दे रहा है। अब हम इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाइड वे में लिखेंगे। हमें, हम जानते हैं वैंडरवॉल समीकरण जो है वो हमारी P plus A upon V square V minus B बराबर आर टी होती है। अब इसको थोड़ा सा रीअरेंज कर लिया हमने और रीअरेंज करने के बाद हमने minus A B upon V square वाली टर्म को निगलेक्ट कर दिया, उसको नगण्य मानते हुए हमने पुनः समीकरण लिखी। तो हमारे को समीकरण पी वी बराबर R T minus A upon V plus P B प्राप्त हो गई। अब इसके अंदर हम पी वी और टी इनके मान पहले भाग बाईं ओर के भाग के लिए लिखेंगे और एक बार हम दाईं ओर के भाग के लिए लिखेंगे। तो बाईं ओर के भाग के लिए लिखेंगे तो आपकी इक्वेशन बन जाएगी पी वन we one बराबर R T one minus A upon V one plus P one B, और ऐसे ही द्वितीय भाग के लिए भी उसमें सब जगह टू आ जाएगा। दोनों का अंतर निकाल लेते हैं, क्यों? क्योंकि हमें किया गया कार्य में P two V two minus P one V one निकालना है, तो हम इसके अंदर P two V two minus P one V one निकाल लेते हैं। थोड़ा सा सॉल्व करके और रीअरेंज करके हमें ये समीकरण प्राप्त हो जाएगी। क्या? R P two V two minus P one V one बराबर R T two minus T one plus A bracket में one upon V one minus one upon V two minus B bracket में P one minus P two. तो आपका कुल किया गया कार्य क्या था? कुल किया गया कार्य तो हमारा ये था P two V two minus P one V one plus A V one A upon V one minus A upon V two. इसमें P two V two minus P one V one का मान रख देते हैं और इसको और सिंप्लीफाई करते हैं तो हमारे को डब्ल्यू क्या प्राप्त हो जाता है, R T two minus T one plus two A, दोनों ए जुड़ जाएंगे, ब्रैकेट में one upon V one minus one upon V two minus of B P one minus P two. ये समीकरण हमारे को प्राप्त हो गई किया गया कार्य की। अब हम इसके अंदर दो चीज़ें इसमें मान लेते हैं कि जो ये टू ए we one का मान है और two A upon V two का मान है, ये बहुत छोटा है।
तो हम इसके अंदर आदर्श गैस समीकरण के आधार पर V1 और V2 के मान कुछ ऐसे रख सकते हैं। हमें मालूम है आदर्श गैस समीकरण होती है PV equals to R T, तो वन अपॉन we one का मान क्या हो जाएगा, वन अपॉन we one का मान हो जाएगा P one upon R T one. ऐसे ही वन अपॉन we to का मान हो जाएगा P two upon R T two. दोनों मान हम इसके अंदर उपरोक्त समीकरण में रख के फर्दर सिंप्लीफाई करना चाहेंगे, तो फर्दर हम सिंप्लीफाई करते हैं। अब हम इसके अंदर यहाँ पर एक और कॉन्स्ट, इम्पॉर्टेंट चीज़ मान लेते हैं। हम ये मान लेते हैं जब गैस एक स्थान से दूसरे स्थान रिस के जाती है तो ताप में जो अंतर है वो हमारा डी टी से डिनोट हो, यानी T one minus T two D T के बराबर है। और दूसरी चीज़ हम ये मान लेते हैं कि जो ये अंतर है टी वन और टी टू का ये बहुत छोटा है, इसलिए हम इनको अगर ब्रॉडली देखें तो अप्रॉक्सीमेटली इनको बराबर माना जा सकता है। तो ये दोनों ही चीज़ें हम ऊपर वाली समीकरण में लगाते हैं। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, T two minus T one की जगह तो हम डी टी लिख देते हैं, तो डब्ल्यू बराबर minus R D T, minus sign आएगा, है ना, प्लस टू ए टी, हमने यहाँ T one T two denominator में टी लिख लिया तो टी बाहर निकल गया, two A upon R T P one minus P two minus B P one minus P two, ये आ गया आपके पास। अब हम P one minus P two को कॉमन ले लिया तो आपके पास क्या आ गया, डब्ल्यू बराबर P one minus P two bracket में two A R T minus B minus R D T. यहाँ पर यह माना गया है कि निकाय पूर्णतः ऊष्मारोधी है, ये हमने आइसोलेटेड सिस्टम है, किसी से बाहर से वो हीट नहीं ले रहा है, और सारा का सारा जो आवश्यक कार्य है वो जो कार्य किया गया है वो आवश्यक ऊर्जा आंतरिक ऊर्जा से ही ली जाती है, तो गैस जो है वो शीतल हो जाती है। तो गैस के ताप में आने वाली जो कमी है या क्षति है dt है, और वो dt के किस कारण से होगी हमारे को मालूम है, वो हमारी हो जाएगी सी वी डी टी के बराबर, क्योंकि हमें मालूम है डी यू जो है वो सी वी डी टी के बराबर और डी यू जो है वो डब्ल्यू के बराबर है। तो जहाँ पर सी वी जो है वो कांस्टेंट आयतन पर, नियत आयतन पर विशिष्ट ऊष्मा है, it is molar specific heat at constant volume. तो सी वी डी टी एक तरफ सी वी डी टी रख दिया और दूसरी तरफ उपरोक्त समीकरण रख दी और इसको फर्दर हमने इसको सिंप्लीफाई करा। तो इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो हमारे पास डी टी की टर्म्स को एक तरफ ले जाने पर सी वी प्लस are प्राप्त होता है। सी वी प्लस are हमारे को मेयर के सूत्र से पता है सी पी के बराबर होता है, तो हम उसको सी पी लिख देते हैं। तो आपके पास अल्टीमेटली सॉल्व करने पर यह समीकरण मिलती है डी टी बराबर P one minus P two upon C P bracket में two A R T minus B.
यही हमारी शीतलन की अभीष्ट व्यंजक कहलाता है। ये हमारा this is required expression for cooling. अब इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट चीज़ हमें प्राप्त हुई जो हमने उसके ऑब्जर्वेशंस में, जूल थॉम्सन एक्सपेरिमेंट के ऑब्जर्वेशन में भी लिखी थी, क्या कि जो ताप में परिवर्तन है वो दाब में परिवर्तन के, दाब में अंतर के परिवर्तन के, दाब में परिवर्तन के समानुपाती होता है। It is directly proportional to difference of the pressure. अब इसके आधार पर भी हम कुछ तीन केसेस डिस्कस कर सकते हैं। पहला केस ये है कि P1 जो है वो P2 से बड़ा है, हमने माना ही था, तो क्या हो जाएगा, P1 minus P2 greater than zero हो जाएगा। ऐसी स्थिति में dt will be greater than zero. अब dt will be greater than zero, इसका मतलब क्या हो गया, two A upon R T minus B should be greater than zero और T should be less than two A upon R B, और dt जो है ऐसी स्थिति में पॉजिटिव होगा। तो ऐसी स्थिति में अगर हम इसको, इस पूरी चीज़ से हम क्या निष्कर्ष निकालते हैं, हम ये निकालते हैं यदि ताप जो है, गैस का ताप two A upon R B से कम है तो डाट से गुजरने के बाद गैस वास्तव में ठंडी हो जाएगी। Then cooling effect will occur if the temperature is less than two A upon R B. दूसरा केस हम ले लेते हैं, यदि two A R T minus B is less than zero तो क्या हो जाएगा, T will be greater than two A upon R B और D T will be negative. तो ऐसी स्थिति में temperature is more than two A, if temperature is more than two A upon R B then heating effect occurs. यदि गैस का ताप टी जो है वो two A upon R B से बड़ा होता है तो हमेशा गैस में तापन प्रभाव दिखाई देगा डाट से गुजरने के बाद। और अगर two A R T minus B का मान अगर जीरो है तो टी जो है वो two A upon R B के बराबर होगा। ऐसी स्थिति में डाट से गुजरने के बाद गैस ना तो ठंडी होगी ना ही गर्म होगी ही। ये चीज़ हमें दिखाई दे रही है। इसमें एक चीज़ आप समझ लीजिए कि जो हमने ये two A upon R T minus B पर ही सारी डिस्कशन करी है, हमने दोबारा से प्रेशर को क्यों नहीं लिया, क्योंकि प्रेशर से हमने पहले ही सिद्ध कर दिया कि प्रेशर जो है उसमें P1 जो है वो P2 से बड़ा ले लिया है, तो इसके कारण वो हमेशा ग्रेटर देन ज़ीरो होगा और इसके कारण dt हमेशा ही ग्रेटर देन ज़ीरो रहेगा। तो dt का साइन माइनस होगा या प्लस होगा वो मेन कौन डिसाइड कर रहा है, वो decide two A R T, two A upon R T minus B decide कर रहा है। इसलिए हमने तीनों केसेस इसके कारण लिए हैं।
अब इसके अंदर हमने तीन प्रकार के ताप पढ़े। एक तो हमने पढ़ा था व्युत्क्रमण ताप टी आई, है ना, उसका मान आ गया था हमने two A upon R B. दूसरा हमने पढ़ा था क्रांतिक ताप, critical constant, critical temperature. Critical temperature जो है उसका मान हमने पढ़ा था टी सी बराबर eight A upon twenty seven B R. और तीसरा हमने पढ़ा था बॉयल ताप, बॉयल टेम्परेचर, है ना। तो हमारे पास अगर हम टी आई और टी सी दोनों को डिवाइड करें तो हमारे को ट्वेंटी सेवन अपॉन फोर मिलता है। इसी प्रकार टी आई और टी बी के बीच में जो रिलेशन है वो भी हमारी टी आई बराबर टू टी बी होती है, जहाँ टी बी का मान ए अपॉन आर बी हम पहले ही ज्ञात कर चुके हैं। इस प्रकार तीनों के बीच में संबंध भी अगर पूछें तो हम तीनों के संबंध निकाल सकते हैं और तीनों की डेफिनेशंस भी पूछी जा सकती हैं। अब इस चैप्टर के अंदर एक लास्ट टॉपिक रह गया, वो है हमारा जूल गुणांक। हालाँकि जूल गुणांक जो है वो आप मुख्य रूप से ऊष्मागतिकी की जब हम मैक्सवेल समीकरण पढ़ते हैं वहाँ पे, वहाँ हम ज़्यादा डिटेल में पढ़ते हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पर हम क्योंकि जूल थॉमसन एक्सपेरिमेंट पढ़ रहे हैं तो उससे संबंधित जूल नियतांक को भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो जूल नियतांक वास्तव में अगर हम उसकी परिभाषा देखें तो जूल नियतांक क्या है? जूल नियतांक है हमारा वास्तविक गैसों के मुक्त प्रसार में हमेशा शीतलन होता है। इस प्रसार में उत्पन्न ताप में परिवर्तन जूल जूल गुणांक के पदों में पाया जाता है। यानी क्या हो गया, जूल गुणांक जो है या जूल नियतांक वो क्या है, मुक्त प्रसार में, यानी गैस जो है फ्रीली एक्सपेंड होनी चाहिए। मुक्त प्रसार में इकाई आयतन में प्रसार के संग ताप में परिवर्तन को जूल गुणांक कहते हैं। यानी नीटा जो है वो क्या है, del T upon del V keeping internal energy constant, आंतरिक ऊर्जा को स्थिर रखते हुए आयतन के सापेक्ष ताप में परिवर्तन को हम जूल नियतांक कहते हैं। अब इसको हम निकाल भी सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको काफ़ी हद तक कुछ चीज़ें याद रखनी पड़ेंगी। हालाँकि ये जब आप ऊष्मा गतिकी में मैक्सवेल समीकरण पढ़ेंगे तो आप वास्तव में निकाल पाएंगे। हम जानते हैं ऊष्मा गतिकी का जो प्रथम नियम है वो क्या कहता है, डी क्यू बराबर D U plus P D V. और द्वितीय नियम से हम जानते हैं डी क्यू बराबर टी डी एस, दोनों को हम साथ में लिख लेते हैं तो टी डी एस बराबर D U plus P D V हो गया। अब हम डी यू को एक तरफ ले लिया तो क्या आ जाएगा, डी यू बराबर T D S minus P D V. दोनों को टेम्परेचर कांस्टेंट रखते हुए हम डिफ्रेंशिएटिंग बोथ साइड्स। तो डिफ्रेंशिएट करते हैं तो हमारे पास क्या आ जाता है, D U del U upon del V keeping temperature constant बराबर T del S upon del V keeping temperature constant minus P. V के सापेक्ष वॉल्यूम के सापेक्ष डिफ्रेंशिएशन कर दिया। अब यहाँ पे आपको इस वाली किताब में तो याद रखना पड़ेगा, जो ऊष्मा गतिकी हम पढ़ते हैं तो वहाँ हम ये मैक्सवेल रिलेशन निकाल लेते हैं। वो रिलेशन है del S upon del V keeping temperature constant is equals to del P by del T keeping volume constant. ये हम वहाँ पर सिद्ध भी करते हैं। एस यहाँ पे एंट्रोपी है। इसके आधार पर हम del S upon del V का मान रख देते हैं तो आपके पास del U by del V कुछ निम्न प्रकार से प्राप्त हो गई। अब इसको हम इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करते हैं। हम वैंडरवॉल समीकरण लेते हैं और वैंडरवॉल समीकरण से del P by del T ज्ञात कर लेते हैं। तो del P by del T का जो मान है वो R upon V minus B प्राप्त होता है। R upon V minus B को उपरोक्त समीकरण में रख लेते हैं तो उससे हमारे को पूरा सिंप्लीफाई करने के बाद ए अपॉन we square प्राप्त होता है। एक बार ये मान हम यहाँ पर ए अपॉन we square निकाल के रख लिया हमने। अब हम ये मानते हैं यू जो है वो दो चीज़ों पर निर्भर करती है, एक तो वॉल्यूम और एक टेम्परेचर। तो अगर हम उसका एब्सोल्यूट पूर्ण समा डिफ्रेंसिएशन करें, पूर्ण अवकलज अगर हो, तो डी यू का जो मान है वो एक बार वी के सापेक्ष होगा, एक बार टी के सापेक्ष होगा। तो del U by del V keeping T constant D V plus del U by del T keeping V constant D T. ठीक है, अब फ्री एक्सपेंशन में क्या होता है, फ्री एक्सपेंशन में डी यू का मान जीरो होता है। तो डी यू का मान अगर जीरो होगा तो ये दोनों राशियाँ जो है वो माइनस से बराबर हो जाएंगी और हम इसमें निकाल लेते हैं del T by del U. सारे जो मान हमने ऊपर निकाल रखे हैं वो मान हम रखते हैं। अब इसके अंदर एक चीज़ ध्यान रखिए, इसके अंदर हमने del U by del V T ये हमने पहले निकाल के रखा हुआ है, ए अपॉन we square के बराबर रखा हुआ है, और del U by del T keeping V constant ये हमारा क्या होता है, ये विशिष्ट ऊष्मा होती है C V keeping volume constant. तो क्या आ जाएगा आपका minus one upon C V del U by del V into T. इसका मान भी रख देते हैं तो आपके पास नीटा का मान आ जाता है minus one upon C V A upon V square. यहाँ पर अगर सी we positive है तो नीटा का मान नेगेटिव होगा, सी we negative है तो नीटा का मान पॉजिटिव होगा।
तो ये हमने पूरा चैप्टर पढ़ा है वास्तविक गैसों के बारे में। अब ये हमारे दिमाग में ये भी चीज़ आती है कि हमारे को शीतलन और इन सारी चीज़ों से फ़ायदा क्या हो रहा है। ये हमने क्रांतिक ताप है, बॉयल ताप है, इन सब चीज़ों का अध्ययन तो कर लिया, ठीक है, हमें इसके बारे में वास्तविक गैसों के व्यवहार के बारे में जानकारी हुई, लेकिन इससे हमें लाभ क्या प्राप्त हो रहा है ये हम इसके नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ पाएंगे। वो है लिक्विफिकेशन ऑफ gases, गैसों का द्रवण। धन्यवाद।